हेलो प्यारे बच्चों, देखिए आज क्वेश्चन नंबर 15 करेंगे एक्सरसाइज 2.2 का। तो देखिए ये भी बहुत एक ज़बरदस्त क्वेश्चन है, ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए I have a total of rupees 300 in coins, ठीक है, जो टोटल कॉइन्स हैं वो पूरे 300 रुपये के हैं, 300 रुपये के मेरे पास कुछ कॉइन हैं of denominations rupees 1, rupees 2 and rupees 5। देखो कुछ एक रुपये के सिक्के हैं, कुछ दो रुपये के सिक्के हैं और कुछ पाँच रुपये के सिक्के हैं, और उन सब की टोटल वैल्यू जो है ना वो है तीन सौ रुपये, थ्री हंड्रेड रुपीज़ बनते हैं टोटल सिक्के जितने भी हैं उनकी वैल्यू। अब एक कंडीशन दे रखी है यहाँ पे, the number of rupees two coins is three times the number of rupees five coins. जो दो रुपये के जो सिक्के हैं वो तीन गुना हैं किसके, पाँच रुपये के सिक्कों के। तो देखो दो रुपये वालों जो कॉइन है उनकी कंपैरिजन हो रहा है, उनकी तुलना हो रही है पाँच रुपये वाले सिक्कों से। तो देखो पहले ध्यान रखो, जिससे भी आप कंपैरिजन करें सबसे पहले उसी को मान लेना चाहिए एक्स। यहाँ पे जो दो रुपये वाले जो कॉइन है वो थ्री टाइम्स है, तीन गुना है किसके, पाँच रुपये वाले कॉइन्स को। तो यहाँ पे हमें क्या मानना चाहिए, let the number of five rupees coin be x, ठीक है। इसके बाद अभी आगे चलते हैं, the total number of coins is 160। अच्छा सिक्के कितने, अगर सिक्कों की गिनती करें तो टोटल 160 सिक्के हैं। ध्यान रखना ये नंबर ऑफ कॉइन्स हैं, ये नंबर ऑफ कॉइन्स हैं और 300 ये उनकी वैल्यू है। 160 सिक्के हैं हमारे पास टोटल, ठीक है। तो क्वेश्चन है how many coins of each denomination are with me. तो जो तीन तरह के सिक्के हैं, एक रुपये वाले, दो रुपये वाले, पाँच रुपये वाले, वो कितने कितने सिक्के हैं, ये हमें क्वेश्चन पता करना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, सब जो मानेंगे हम कितने कितने के एक्स के अकॉर्डिंग वो निकाल लेते हैं। जैसे दो रुपये वाले जो सिक्के हैं तीन गुना है नंबर ऑफ फाइव, फाइव वाले कॉइन के, तो पहले हम यहीं से लिख देते हैं let let rupees five coins be x. जो पाँच रुपये वाले सिक्के हैं वो हमारे पास हैं एक्स, ठीक है। पाँच रुपये वाले सिक्कों का हमने मान लिया एक्स। अब two rupee was therefore sorry therefore rupees two, जो दो रुपये वाले जो कॉइन होंगे वो कितने होंगे भाई, तीन गुना है तो क्या हो जाएंगे थ्री एक्स। किसके, जब पाँच रुपये वाले सिक्के से तुलना कर रहे हैं तो पाँच रुपये वाले सिक्कों को एक्स मान लिया, और दो रुपये वाले सिक्के कितने, इसका थ्री टाइम्स हैं किसके, पाँच रुपये वालों के। जब ये एक्स है तो दो रुपये वाले क्या हुए, थ्री एक्स हो गए सिंपली। तीन गुना का मतलब थ्री टाइम्स यानी थ्री इंटू एक्स या थ्री एक्स। अब हम बात करेंगे कि भाई वन रुपीज़ कॉइन वाले कितने होंगे, वन रुपीज़ कॉइन वाले कितने होंगे। अब आप ये समझिए पाँच वाले इतने हैं, दो रुपये वाले इतने हैं, तो रुपीज़ रुपीज़ वन वाले जो कॉइन्स होंगे ना उनको आप कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए हम क्या करें, अगर हमारे पास कोई तीन, मैं एक, एक काम करता हूँ, इसके लिए आपको एग्जांपल देता हूँ। ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है। तो ए के पास अगर दो रुपये हैं, बी के पास अगर पाँच रुपये हैं, और मैं आपसे बोलूँ कि टोटल जो आपके पास जो है ना टोटल वो है टेन रुपीज़। टोटल कितने, टेन रुपीज़। ए के पास दो रुपये, बी के पास पाँच रुपये, तो सी वाले के पास कितने होंगे? हम क्या करें भाई, ए और बी को प्लस करें और टोटल में से घटा दें, क्योंकि तीनों का जो सम है वो हमारे पास हंड्रेड, सॉरी हंड्रेड नहीं मैंने टेन माना था, ठीक है, टेन। अगर ए और बी दोनों के पास मिला के टू प्लस फाइव सेवन होंगे तो सी बी के पास आपके पास पता पड़ जाएगा ना, थ्री आ जाएगा। कैसे, टेन में से इन दोनों का सम माइनस कर दें, टेन माइनस कितना, टू प्लस फाइव कर देंगे तो कितना आ जाएगा ये, टेन माइनस सेवन यानी कि थ्री आ जाएगा, ठीक है। ये मैंने आपको छोटा सा एक एग्जाम्पल दे के समझाया। अब देखिए ऐसे ही पाँच रुपये वाले कॉइन एक्स हैं, दो रुपये वाले कॉइन थ्री एक्स हैं, और देखिए टोटल जो कॉइन है हमारे पास कितने हैं, वन सिक्सटी। तो रुपीज़ वन वाले कॉइन कितने होंगे, टोटल में से हम इन दोनों का सम घटा दें, जैसे मैंने यहाँ पे घटाया था टू प्लस फाइव सेवन किया और टोटल दस थे तो दस में से घटा दिया, तो ऐसे ही वन रुपीज़ कॉइन कितने हो जाएंगे, वन सिक्सटी में से देखो टोटल जो हमारे पास है कितना वन सिक्सटी, तो वन सिक्सटी में से हम इन दोनों का सम घटा देते हैं। इन दोनों का सम कितना आएगा, थ्री एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, फोर एक्स, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया, जो एक रुपये वाले जो सिक्के होंगे वो कितने होंगे, वन सिक्सटी में से हम फोर एक्स को घटा देंगे, तो ये नंबर ऑफ रुपीज़ वन आ गए, one sixty minus four x. अब हम पहले वाले क्वेश्चन की तरह क्वेश्चन जैसे फोर्टीन में क्या था, इनकी वैल्यू निकालते हैं। अब देखिए जो पाँच रुपये वाले सिक्के हैं उनकी वैल्यू कितनी होगी भाई, एक सिक्के की पाँच रुपये वाले की वैल्यू होगी पाँच। अब दो सिक्के हैं तो दस रुपये होगी, तीन सिक्के हैं तो फिफ्टीन रुपीज़, चार सिक्के हैं ट्वेंटी। ऐसी अगर एक्स सिक्के हैं तो पाँच रुपये वाले सिक्कों की वैल्यू कितनी होगी, फाइव इंटू एक्स, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलेंगे। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पाँच रुपये वाले सिक्कों की वैल्यू अगर एक्स सिक्के हैं तो कितनी वैल्यू होगी इसकी, फाइव एक्स। ऐसे ही अगर दो रुपये वाले जो कॉइन हैं उनकी वैल्यू, उनके नंबर अगर थ्री एक्स हैं तो उनकी वैल्यू कितनी होगी, two rupees into three x. क्योंकि हमें ये पता नहीं ना कितने सिक्के हैं, जितने सिक्के होंगे उनको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो दो रुपये वाले सिक्कों की टोटल वैल्यू आ जाएगी। पाँच रुपये वाले हैं उनको एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसे ही एक रुपये वाले जो सिक्के हैं उनके लिए क्या कर देंगे, one into one sixty minus four x, ठीक है। हालांकि वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इतना ही आ जाएगा। अब ये जो मैंने तीनों को इनको प्लस किया है, क्यों प्लस किया है, क्योंकि हमें टोटल वैल्यू यहाँ दे रखी है कितनी, थ्री हंड्रेड। ये क्या है, इन सभी सिक्कों की वैल्यू कितनी, तीन सौ रुपये। तो हमने क्या करा, इक्वल टू लिख दिया थ्री हंड्रेड। ठीक है, ये जो हमने लिख दिया इक्वल टू थ्री हंड्रेड। अब जरा इसको सॉल्व कर देते हैं। देखो फाइव एक्स को हमने ऐसे लिखा फाइव एक्स, ठीक है, plus two into three x कितना हो गया, सिक्स एक्स, प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे ये तो इतना ही रहेगा, one sixty minus four x equal to three hundred. अब जरा लाइक टर्म को जोड़ देते हैं, ये एक्स वाला है, ये भी एक्स वाला है और ये भी। फाइव प्लस सिक्स कितने हो गए, eleven x, eleven x minus four x, क्योंकि ये दोनों प्लस के जोड़ देंगे, ये माइनस का है घटा देंगे, पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह में से चार गए तो बचते हैं हमारे पास सेवन, सेवन एक्स। ठीक है, अब ये प्लस का वन सिक्सटी है उसको हम दूसरी तरफ ट्रांसपोज कर सकते हैं आर एच एस में। आर एच एस में पहले से थ्री हंड्रेड है तो वन सिक्सटी उधर पहुंच जाएगा, वन सिक्सटी को जब इधर ले जाएंगे तो किस में आएगा, माइनस में, माइनस का वन सिक्सटी घटा देते हैं तो ये हमारे पास बच जाते हैं टू फोर्टी नहीं, सॉरी टू फोर्टी नहीं, वन फोर्टी। तो ये घटा देते हैं तो बचता है हमारे पास वन फोर्टी। ठीक है, ये बच गया वन फोर्टी, यहाँ बचा सेवन एक्स। अब x की वैल्यू हमें निकालनी है, x की वैल्यू कितना है, x के साथ ये मल्टीप्लाई में, तो ये इधर ट्रांसपोज करेंगे, इधर दूसरी तरफ पहुंचाएंगे तो ये पहुंच जाएगा अपॉन में, one forty divide by seven, cancel out कर दिया, सेवन टू जा फोर्टीन जीरो। एक्स की वैल्यू हमारे पास आ जाती है यहाँ से कितनी, ट्वेंटी। ये हमारा फाइनल आंसर नहीं है। अब जो हमने माने थे ना फाइव रुपी कॉइन एक्स, तो पाँच रुपये वाले सिक्के ये आ गए हमारे पास बीस, ट्वेंटी कॉइन है पाँच रुपये वाले। दो रुपये वाले कितने, थ्री एक्स, तो थ्री इंटू ट्वेंटी कर देंगे। वन रुपये वाले कितने, one sixty minus four x, x की वैल्यू यहाँ भी पुट कर देंगे, तो तीनों तरह के हमारे पास कॉइन आ जाएंगे। देखो तो देयरफॉर यहाँ लिख देता हूँ रुपीज़ फाइव कॉइन, पाँच रुपये वाले सिक्के जो आ गए वो कितने आ गए, ट्वेंटी, कितने आ गए, ट्वेंटी। ऐसे ही जो दूसरे रुपीज़ टू कॉइन, दो रुपये वाले जो कॉइन्स आ गए वो कितने आ गए, थ्री एक्स थे, तो थ्री इंटू ट्वेंटी यानी कि सिक्सटी कॉइन। ऐसे ही अगर हम वन रुपी वाले कॉइन की बात करें, रुपीज़ वन कॉइन्स की, तो वो कितने, one sixty minus four x, value put कर देते हैं वहाँ भी, तो one sixty minus four x, x की वैल्यू हमारी कितनी है, ट्वेंटी, यानी मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आएगा ये, वन सिक्सटी माइनस ये आ जाएगा एट्टी, फोर टू जा एट, एट्टी। इसको जब माइनस करेंगे तो वन सिक्सटी में से एट्टी करेंगे तो एट्टी आंसर आ जाएगा। तो एक रुपये वाले सिक्के हमारे पास कितने आ गए, एट्टी, एक रुपये वाले सिक्के एट्टी, दो रुपये वाले सिक्सटी और पाँच रुपये वाले ट्वेंटी। ठीक है, इस तरह से हम इसको सॉल्व कर देंगे। ओके, हम्म, बंद करना है तो।
रेड पे करूँ?